तो इस वक्त की जो है आप सभी को बताना चाहता हूँ सबसे बड़ी अपडेट के बारे में। जी हाँ, छत्तीसगढ़ में होगी पूर्ण तरीके से शराब बंदी। नए मुख्यमंत्री विष्णु देव साय जी जो है बन चुके हैं और विष्णु देव साय जी क्या करने वाले हैं छत्तीसगढ़ में जो है शराब बंदी। इस वक्त की जो है सबसे बड़ी घोषणा जो है ब्रेकिंग न्यूज़ जो है आप सभी के लिए इस वक्त जो है निकल कर आ रहे हैं। जी हाँ, क्या छत्तीसगढ़ में जो है पूर्ण तरीके से शराब बंदी होगा? जैसे कि 2018 में जो है कांग्रेस पार्टी ने उस समय जो है वादे किए थे कि छत्तीसगढ़ में जब हमारी सरकार आएगा, पूर्ण बहुमत की सरकार आएगा तो हम जो है छत्तीसगढ़ में शराब बंदी करेंगे, लेकिन उनके द्वारा शराब बंदी नहीं किया गया। तो क्या छत्तीसगढ़ में फिर से एक बार शराब बंदी का मामला होगा? क्या छत्तीसगढ़ में जो है विष्णुदेव साय सरकार जो है छत्तीसगढ़ में जो है शराबबंदी करने वाले हैं? क्या छत्तीसगढ़ में पूर्ण तरीके से शराबबंदी हो पाएगी या फिर नहीं हो पाएगा? मैं इस वीडियो में आप लोगों को सभी डिटेल्स बताऊंगा। इस वीडियो में पूरी चर्चा करेंगे कि आखिरकार छत्तीसगढ़ में शराबबंदी होना चाहिए या फिर शराबबंदी नहीं होना चाहिए, या फिर छत्तीसगढ़ में शराबबंदी कभी भी हो पाएगा या फिर ये सिर्फ एक चुनावी माहौल की तरह यूज़ किया जाएगा, सिर्फ चुनावी माहौल बनाया जाएगा, सिर्फ चुनाव जीतने के लिए, उसके बाद ये सभी चीज़ों पर अमल नहीं किया जाएगा। जहाँ तक अगर हम बात करें शराबबंदी की, तो एकाएक जो है पूर्ण तरीके से शराबबंदी जो है नहीं हो सकता, लेकिन जो है धीरे धीरे से ही सही कम से कम, लेकिन शराबबंदी जो है करना ही चाहिए। और जो भी घोषणा पत्र जो जारी किए जाते हैं उन सभी घोषणा पत्रों पर जो है अमल करना चाहिए। अगर कांग्रेस पार्टी ने उस टाइम उस समय जो है चुनावी वादे किए थे 2018 में, अगर वो शराबबंदी कर लेते तो उनको बहुत बड़ी फ़ायदा भी होता। 2018 में उनकी पूर्ण बहुमत की सरकार अड़सठ सीटों पर जो है प्रचंड बहुमत के साथ जो है उन्होंने जीत हासिल किया था, तो हो सकता है कि उनको जो है उसी टाइम जो है शराबबंदी कर देना चाहिए था। अब विष्णुदेव साय सरकार से अब कहा गया है कि आप जो है शराबबंदी करेंगे या फिर नहीं, तो उनका साफ तौर पर यही कहना है कि बिल्कुल भी नहीं। सबसे बड़ा अगर हम स्रोत की बात करें, जो पैसा का होता है स्रोत होता है, जिससे सबसे ज़्यादा पैसा आता है वो शराब से ही आता है। तो सरकार तो बिल्कुल भी नहीं चाहेगी, क्योंकि उनकी आर्थिक स्थिति सरकार के खजाना शराबबंदी से ही भरता है। जितने भी पैसे होते हैं वो शराब जो सरकार जो है चला रही है, शराब बेच रही है, इसी वजह से बहुत ज़्यादा पैसा सरकार को मिलता है। तो सरकार तो बिल्कुल भी किसी भी हाल में जो है शराबबंदी नहीं करने वाला। लेकिन जहाँ तक बात रही आम पब्लिक के लिए, आम जनता के लिए, तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह होता है और बहुत ज़्यादा पैसों का हानि भी होता है। तो आने वाले टाइम में जो है कम से कम एक ही बार में तो ना हो सकेगा, कम से कम पाँच वर्षों तक बीजेपी की अभी गवर्नमेंट रहेगा, बीजेपी की सरकार रहेगा, तो इन पाँच वर्षों में कम से कम आहिस्ता आहिस्ता करके धीरे धीरे से ही सही एक एक ज़िले में, एक एक ब्लॉक में, एक एक संभाग में कम से कम जो है शराबबंदी किए जाए, ताकि छत्तीसगढ़ में जो है पूर्ण तरीके से शराब बंदी हो पाए, क्योंकि बहुत से राज्य हैं जहाँ पर शराब बंदी है, जैसे कि बिहार में है, गुजरात में है, बहुत से स्टेट में है जहाँ पूर्ण तरीके से शराब पर जो है बैन है और वहाँ शराब नहीं बिकता है। इसके साथ ही जितने भी वादे जो मोदी की गारंटी है, एक लाख पदों की अगर हम बात करें, एक लाख पोस्ट पर जो है नई भर्ती के बारे में, एक लाख पदों पर जो है वैकेंसीज के बारे में, जी हाँ कि छत्तीसगढ़ में एक लाख भर्ती जो है हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा, एक लाख पोस्ट जो है किस तरीके से होगा या फिर नहीं होगा, इन सभी पर भी मैं आप लोगों को जानकारी बताऊंगा। तो आप सभी के लिए जितने भी अपडेट जो है बीजेपी गवर्नमेंट्स की तरफ से निकल कर आते हैं, वो सभी अपडेट जो है आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आप सभी के लिए वो सभी अपडेट जो बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। जी हाँ, तो छत्तीसगढ़ में एक लाख पदों पर जो है आप लोगों के लिए जल्द ही छत्तीसगढ़ के सभी स्टूडेंट्स के लिए जो है न्यू गवर्नमेंट जॉब, जी हाँ छत्तीसगढ़ में नई government job vacancies new update जो है आप सभी के लिए निकल कर आने वाले हैं। जितने भी स्टूडेंट जो गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी करते हैं, भर्ती परीक्षा एग्जाम्स की स्टडी करते हैं, प्रिपरेशंस करते हैं, जी हाँ, और छत्तीसगढ़ में आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। और छत्तीसगढ़ में होगी पूर्ण तरीके से शराबबंदी या फिर नहीं है तो बात का विषय है। और इसके साथ ही अगर हम बात करें, चाहे वो सी जी पी एस सी हो, सी जी व्यापम हो, एस एस सी हो, बैंक हो, रेलवे हो, आप जिस भी कॉम्पिटिशन से एग्ज़ाम्स की तैयारी करते हैं, भर्ती परीक्षा एग्ज़ाम्स के प्रिपरेशंस करते हैं, आपको तैयारी करते रहना है, क्योंकि भर्ती परीक्षा कब आ जाए, वैकेंसी जो है आपके लिए कब निकल कर आ जाए, ये किसी को पता नहीं होता। देखिए, आपका काम होता है पढ़ाई करना, आपका तो काम होता है तैयारी करना, आपका काम होता है प्रिपरेशंस करना। और जितना ज़्यादा प्रिपरेशंस करेंगे, जितना ज़्यादा आप हार्ड वर्क करोगे, उतने ही ज़्यादा आपका सिलेक्शन हो पाएगा, उतने ही ज़्यादा आपका कामयाबी आपको जो है देखने को मिल पाएगा। बहुत से स्टूडेंट्स होते हैं जो गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी करते हैं, प्रिपरेशंस करते हैं, लेकिन जब उनका जॉब नहीं लग लग पाता, उनको सरकारी नौकरी नहीं मिल पाता, तो एक समय के बाद जो है टूट जाते हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि हमें जो है जॉब मिल पाएगा फिर नहीं मिल पाएगा, हमारे सपने पूरे हो पाएंगे या फिर नहीं हो पाएंगे, हमारे ड्रीम्स पूरे हो पाएंगे या फिर नहीं पूरे होंगे। मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि अगर आप लगातार अगर आप कोशिश करते रहोगे, अगर आप लगातार मेहनत करते रहोगे, हार्ड वर्क करते रहोगे, तो आज नहीं तो कल आपको कामयाबी जो है मिलेगा ज़रूर। जी आज नहीं तो कल आपको सफलता मिलेगा ज़रूर। बस देखिए, मेहनत करना, तैयारी करना, गवर्नमेंट जॉब्स की प्रिपरेशंस करना आपको बिल्कुल भी कभी भी नहीं छोड़ना है, क्योंकि जितना ज़्यादा मेहनत होगा ना, जितना ज़्यादा तैयारी होगा, जितना ज़्यादा हार्ड वर्क होगा, उतना ही ज़्यादा आपको रिजल्ट मिल पाएगा, उतने ही ज़्यादा आपको कामयाबी जो है देखने को मिल पाएगा। तो आने वाले टाइम में आप लोगों के लिए और भी कहीं ज़्यादा, आप लोगों के लिए आने वाले टाइम में बहुत ही ज़्यादा एक के बाद एक अपडेट जो है देखने को मिल पाएगा। तो जब भी छत्तीसगढ़ में कुछ भी नई अपडेट आएगा, आप सभी को जो है मैं अवश्य रूप से बताऊंगा। तो आप सभी से यही कहना चाहता हूँ कि आप जो है अपना तैयारी कीजिए, अपना प्रिपरेशंस कीजिए और तैयारी करना बिल्कुल भी आपको नहीं छोड़ना। ये चीज़ें बिल्कुल भी मत सोचो कि यार ये चीज़ें हो पाएगा फिर नहीं हो पाएगा, हमें कामयाबी मिल पाएगा फिर नहीं मिल पाएगा। इन सभी चीज़ों के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है। सिर्फ अपना पढ़ाई कीजिए, सिर्फ अपना तैयारी कीजिए, क्योंकि जितना ज़्यादा आप तैयारी करेंगे ना, जितना ज़्यादा पढ़ाई करेंगे, प्रिपरेशंस करेंगे, उतने ही ज़्यादा आपके लिए बेस्ट होगा, उतने ही ज़्यादा आपको जो है रिज़ल्ट, उतने ही ज़्यादा आपको एक अच्छा खासा देने के बेहतर एक बेस्ट रिजल्ट आपको मिल पाएगा और आपका सिलेक्शन भी हो पाएगा। और छत्तीसगढ़ में होगी पूर्ण तरीके से शराब बंदी, इस पर जल्द ही कोई बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णायक फैसले भी निकल कर आने वाले हैं। तो मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि आने वाले गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी आपको करते रहना है, हार्डवर्क करते रहिए, प्रिपरेशंस करते रहिए और जो भी घोषणा पत्र, जो वादे हैं बीजेपी के, मोदी की गारंटी है, इकतीस सौ रुपये में धान के बात करें या इक्कीस क्विंटल प्रति एकड़ बेचने के, और भूमिहीन कृषकों को दस हज़ार या महतारी वंदना योजना में एक हज़ार, उन सभी चुनावी वादों को बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा एक एक करके पूरे किए जाएंगे, चाहे वो किसानों का कर्जा माफ़ी को लेकर हो, सभी वादों को। I hope जितने भी जानकारी, I hope जितने भी अपडेट मैंने आप सभी को बताया, सभी अपडेट, सभी जानकारी आप सभी को पसंद आया हो। अगर मेरे द्वारा दी गई हुई सभी जानकारी, सभी अपडेट आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना। चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को ऑन करके रख लेना। वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, आपके एक लाइक से मोटिवेशंस मिलता है। एंड प्लीज़ वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोगों तक वीडियोस पहुंच सके। धन्यवाद। चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लो। धन्यवाद।